मेरे एक व्यूअर ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि इसका ट्रांसलेशन क्या होगा। लगता है आप खिलाकर ही मानोगे। तो इसी तरह के कुछ सेंटेंसेज हैं जैसे मैं अंग्रेजी सीख कर ही मानूँगा, लगता है वह काम ख़त्म करके ही मानेगी, मैं उससे पीछा छुड़ा कर ही मानूँगा। इस तरह के सेंटेंसेस को कैसे ट्रांसलेट किया जाता है, let's have a look at it. इस तरह के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने के लिए हमारे पास एक phrasal वर्ब है गिव इन। इसका मतलब होता है किसी चीज़ के सामने हार मान लेना या फिर किसी चीज़ की वजह से झुक जाना या फिर किसी के सामने झुक जाना। जैसे अगर मैं एग्जांपल के बारे में बात करूं, मैं अंग्रेजी सीख कर ही मानूंगा, तो इसको आप ट्रांसलेट कर सकते हैं I will give in learning English. यहाँ पर गिव इन एक phrasal वर्ब है, इसका मतलब होता है हार मान लेना। तो इसे आप इस तरह से भी बोल सकते हैं कि मैं अंग्रेजी सीखने में हार नहीं मानूंगा, या फिर आप बोल सकते हैं कि आपने जिद पकड़ ली है कि मैं अंग्रेजी सीख कर ही मानूंगा। मैं उससे पीछा छुड़ा कर ही मानूंगा। I will give in getting rid of her. I will give in getting rid of her. लगता है वह काम ख़त्म करके ही मानेगी। It seems that she will give in finishing the work. इसका मतलब ये हुआ कि उसने ठान लिया है या फिर उसने मन बना लिया है कि जब तक वो काम ख़त्म नहीं करेगी वह हार नहीं मानेगी। It seems that she will give in finishing the work. लगता है आप खाना खिलाकर ही मानोगे। It seems that you will give in feeding. मतलब आपने मन बना लिया है कि जब तक आप खाना नहीं खिलाओगे आप हार नहीं मानोगे। It seems that you will give in feeding. मैं उसे मज़ा चखा कर ही मानूंगा, मतलब जब तक मैं उसे मज़ा नहीं चखाऊंगा हार नहीं मानूंगा। I will give in teaching him a lesson. I will give in teaching him a lesson. कुछ इस तरह के भी सेंटेंसेस होते हैं जैसे मैं अंग्रेजी सीखने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा, पुलिस बच्चे की खोज में कोई कसर नहीं छोड़ेगी, बच्चे ने कविता को याद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कोई कसर ना छोड़ना, इसका मतलब ये हुआ कि किसी चीज़ को पाने में या फिर किसी चीज़ को करने में बहुत ज़्यादा मेहनत करना। तो इसके लिए हमारे पास एक इडियम है लीव नो स्टोन अनटर्न्ड। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं जैसे मैं अंग्रेजी सीखने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा, इसका मतलब ये हुआ कि मैं अंग्रेजी सीखने में बहुत ज़्यादा मेहनत करूँगा। I leave no stone unturned in learning English. I leave no stone unturned in learning English. Police बच्चे की खोज में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। Police will leave no stone unturned in search of child. Police will leave no stone unturned in search of child. वह अच्छा खाना बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। She will leave no stone unturned in cooking tasty food. She will leave no stone unturned in cooking tasty food. मैं अपने बिजनेस को आगे ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। I leave no stone unturned to take my business forward. I leave no stone unturned to take my business forward. बच्चे ने कविता को याद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। Child left no stone unturned in learning poem. Child left no stone unturned in learning poem.
So that's it guys for this video. Guys आपके लिए होमवर्क है, आपके सामने एक सेंटेंस है, मैं कार चलाना सीखने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करके आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.